तो आज शम अपने जो है काज कड़ी वाले खेतों में आ गए है यह देखो इस खेत में जगह जगह पे कई भी आसपास पानी की व्योस्ता नहीं है मतलब यह पूरा सुखा पड़ा है और यह जो है लाल कलरेड मुवा मुरूदा है मतलब यह माती है हमारे माराटी में माती के पर इसके जो स्टोन है वह अलग ही दिखाई देते हैं मैं आपको एक सुम करके दिखाता हूं मैंने बहुत सारे बंचेश देखे इस जगह आपको दिखाता हूं तो सबसे पहले आपको दिखाना चाहता हूं मैं यह देखो यह मोबैल है पापा का और यह हमने पानी के विवस्ता करी थी लेकिन उसमें पानी नहीं है अभी यह पूरी खाली हो चुकी है और यह कुछ इस प्रकार के स्टोन होते हैं इस मुरुदा में यह देखो आपको दिखाए हां मेरी शाड़ो आ गई थी नीचे यह देखो यहाँ पे भी ग्रास है और यह इस प्रकार के स् स्ट्रक्चर होते हैं यानि सैंट स्ट्रक्चर होते हैं और यह प्लकेड होते हैं बाइंडेड होते हैं सैंट स्ट्रक्चर और इससे एक रॉक बनता है यही रॉक है वो ब्रावनिश रॉक तो यह है प्रावनिश रॉक आपको दिखाए दे रहा होगा यह को आपको दिखा कृणंS यानि माती मुरूदा विए ते दिखू बंचिस में डाले हुए यह जो है कि साइड़ेंजेरी है कि अगया है और तक आले हुए आगे चलते है एस तोड़े टेन akin हैं मतलब ठोड़े छोटे-छोटे और यह देखो इस साइड भी है यह लाश्टा यहां से यहां तक यहां से आपको तो एक्स हाँ टू एक्स फॉर एक्स और रहे आपको मैं बताना चाहता हूं कि यह सभी स्टोन इस लैंड एरिया से निकले है और यह भी यह यह जो है आप बेखरी बक्रिया चर रहे आगे आगे और यह जो है इस लैंड एरिया से निकले है यह सभी जो लैंड एरिया है वह तांबूस कलर और मतलब ब्रावन इसका जो स्ट्रक्चर मुझे दिखाई पड़ता है यह सैं स्ट्रक्चर मतलब वाडी हुए आपने वालू हमारे महराटी में वालू के तेजर वालू से जोइंट हुआ बाइंडिंग हुआ मतलब जोड़ा गया और यह स्ट्रक्चर बहुत आपको यह देखूं यह पूरी तरह से इस साइड यही स्ट्रक्चर वाले स्टोन दिखते हैं और यह देख नॉर्मल साइज का स्टोन है यह हर जगा दिखता है पिला वाला लेकिन यह जो है यह अलग प् पाइंडिंग होकर यह स्टोन बनते हैं तो आपको यह दिखा दिए मैंने यह वहाँ से लेकर यहां तक आ गये थे इसी छोर से हम अभी वापत चले जाएंगे क्योंकि आज हमें अभी जाना है पानी लाने के लिए क्लिए क्योंकि पानी समाब दूचुका है हमारा तो यह बोटल हम उठाले थे और इमोबाइल भी उठाले थे दोना भी उठाले थे चलो तो वाट्सप बैक दोस्तों मिलते हैं अगले वलोग में बाई